नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है because friends finally coal India limited के अंदर से वैकेंसी आ चुकी है जो कि ऑल इंडिया गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। सो दोस्तों, आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, चाहे आप मेल हैं चाहे आप फीमेल, आप ऑल ओवर इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपका जो डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। सो दोस्तों, इसमें आपका कोई भी किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होगा। यह भर्ती आपके लिए जो है डायरेक्ट रखी गई, यानी आपकी सीधी भर्ती रहने वाली है coal india limited के अंदर, जो कि एक बहुत बड़ी सरकारी कंपनी है, यानी कोयला विभाग। सो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो दोस्तों, अभी आपके स्टेप बाय स्टेप सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं, जैसा कि क्या आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, कौन-कौन कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों, यह भर्ती जो है मैनेजमेंट ट्रेनिंग की रहने वाली है, यानी आपकी जो है यह भर्ती बेसिस वाली रहने वाली है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, माइनिंग की, सिविल की, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशंस की। सो दोस्तों, इसके साथ साथ यहाँ पे जो है सिस्टम एंड ईडीपी की काफ़ी सारी वैकेंसीज आ चुकी है, जो कि साढ़े ग्यारह सौ प्लस पदों पे यहाँ भर्ती रहने वाली है। सो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब बात की जाए आपकी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो आप यहाँ पे तेईस छः दो हज़ार बाईस से लेके बाईस सात दो हज़ार बाईस तक फाइनली अप्लाई कर सकते हैं, यानी बाईस जुलाई दो हज़ार बाईस आपका जो है लास्ट डेट रहने वाला है। अब नेक्स्ट बात की जाए आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की। सो दोस्तों, नंबर एक पे आपकी वैकेंसी है माइनिंग की, नंबर दो पे आपकी सिविल की और नंबर थर्ड पे आपकी जो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन। सो इसके अंदर आपसे जो है एक टेक्निकल डिग्री मांगी गई है। अगर आपने किसी भी ब्रांच में अगर B E, B tech, B S C engineering in कर, अगर रिलेवेंट ब्रांच में अगर आपने कर रखी है तो दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपकी इस डिग्री के अंदर कम से कम साठ प्रतिशत होने चाहिए, यानी अगर आप होशियार है, आपके साठ प्रतिशत है तो दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और नंबर फोर पे बात की जाए सिस्टम एंड ईडीपी की, इसके अंदर आपकी सेम क्वालिफिकेशंस रखी गई है, बट वो डिग्री दोस्तों आपके जो है कंप्यूटर साइंस के अंदर होनी चाहिए, यानी आपकी जो बीई, बीटेक या बीएससी अगर आपकी है तो अगर आपने कंप्यूटर साइंस के अंदर कर रखा है और कम से कम आपके साठ प्रतिशत है तो दोस्तों आप यहाँ पे फाइनली अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट दोस्तों बात की जाए आपकी यहाँ पे जो है क्या फीस रहने वाली है, क्या आपका जो है लास्ट डेट रहने वाला है। सो दोस्तों, जैसा कि आपको बताया था, लास्ट डेट आपका जो है यहाँ पे बाईस सात दो हज़ार बाईस रहने वाली है। अब बात की जाए आपकी कैटेगरी वाइज वैकेंसी की। सो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हज़ार पचास पदों पे नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कैटेगरी वाइज आप इन पोस्टों को देख सकते हैं। नंबर एक पे माइनिंग की यहाँ पे छह सौ निन्यानवे पद है, सिविल के एक सौ साठ है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के एक सौ चौबीस है, सिस्टम एंड ईडीपी के यहाँ पे टोटल सड़सठ पद है। और कैटेगरी वाइज कौन सी रिजर्व कैटेगरी में आपके कितने पद है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो दोस्तों, नेक्स्ट बात की जाए आपके यहाँ पे जो है रिजर्वेशन की।
तो रिजर्वेशन दोस्तों आपके यहाँ पे जो है क्या रहने वाला है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो इन्होंने साफ साफ दे रखा है। अब आपका दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर, यानी आपका एग्जाम तो होगा नहीं, तो आपका कैसे सिलेक्शन होगा। सो दोस्तों सिलेक्शन आपका जो है गेट के मार्क्स के हिसाब से होगा। अगर आपने गेट का एग्जाम दे रखा है, क्या आपका स्कोर है, क्या आपके मार्क्स हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे जो सिलेक्शन रहने वाला है, यानी आपका सिलेक्शन मेरिट बेसिस होगा। सो दोस्तों इस भर्ती के लिए जरूर अप्लाई करिएगा। अगर आप पढ़े नहीं हैं बट आपके मार्क्स अच्छे हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब बात की जाए आपकी एप्लीकेशन फीस के बारे में, सो दोस्तों वो भी इन्होंने साफ साफ दे रखा है, जैसा कि जनरल, ओबीसी और यहाँ पे जो है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो फीस रहने वाली है जो हज़ार रुपये रहने वाली है, जो इन्होंने साफ साफ दे रखा है। और दोस्तों यह फीस आपकी नॉन रिफंडेबल रहने वाली है, 180 प्लस आपका जीएसटी रहेगा, टोटल 1180 आपकी जो फीस रहने वाली है। और जो अदर दोस्तों जो कैटेगरी है जैसे S C, S T, P W D, E S M, उन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे जो है फॉर्म फीस नहीं रहने वाली, यानी आपके लिए बिल्कुल फ्री रहने वाला है। सो आप यहाँ पे जो जरूर अप्लाई करिएगा अगर आपने भी टेक्निकल क्वालिफिकेशंस का रखी है। अब बात की जाए आपके कुछ अपर एज लिमिट की, सो दोस्तों लेस एज आपकी जो 18 से 30 साल रहने वाली है। और आप क्या आपका जो एज का क्राइटेरिया रहेगा वो भी कैटेगरी वाइज इन्होंने दे रखा है, जैसे 5 साल, 10 साल, 15 साल तक का यहाँ पे जो है इन्होंने वर्णन कर रखा है। सो दोस्तों इसका जो संपूर्ण notification है वो हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से जाके आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों फिर भी अगर आपके कुछ डाउट्स रहते हैं तो आप हमें वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपके जो है सभी सवालों के जो सही और बिल्कुल समय पे आंसर दिया जाए। सो दोस्तों अब बात की जाए आपकी सैलरी की, जो कि बहुत ही हैंडसम यहाँ पे सैलरी रखी गई है। मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बात की जाए पचास हज़ार रुपये से लेकर एक लाख साठ हज़ार पर मंथ आपकी जो सैलरी रखी गई है, वही आप कैटेगरी वाइज सभी दोस्तों सैलरी को देख सकते हैं, यानी ऑल ओवर कम से कम आपकी जो है साठ हज़ार यहाँ पे सैलरी रखी गई है। सो इस भर्ती के लिए जरूर अप्लाई करेगा। और कैसे आपको अप्लाई करना है, सो दोस्तों अप्लाई आपको केवल ऑनलाइन मोड में ही करना है। आप इनकी इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएगा W W W dot coal India dot in, आप इनकी इस ऑफिशियल वेबसाइट पर संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं और यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं। सो दोस्तों ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस channel study with HP Swami को अभी सब्सक्राइब कीजिए। और आज के लिए धन्यवाद।